नमस्कार दोस्तों आप सभी का GS campus पर बहुत-बहुत सवगत है दोस्तों UP TET जिसका exam 28 November को है इसके बारे में एक official note की साही चुका है कि चार तारीक को notification आएगा साथ तारीक से registration शुरू होगा और 28 November को exam होगा और 28 December को इसका result आजाएगा तो इसी के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे साथी साथ इसका जो environment में प्राइमरी लेवल पर जो तीस question आएगे उसके बारे में भी बात करेंगे तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यह exam कराएगा उत्तर पदेश बेसिक सिच्छा बूर्ड और इसका exam इन्ही उत्तर पदेश सिच्छक पातरता परिच्छा राजिस्तरी परिच्छा होगी पार्म आलाइन मोड होगा परिच्छा अफलाइन होगी और यह सारा डेटेल आपको यहां पर दिखाए गई है ताती साथ इसमें क्या क्या होगा जैसे कि आप जान रहे हैं कि इसमें आपको बाल विकास के 30 प्रशन होंगे जो कि 30 नंबर के होंगे हिंदी भाषा प्रथम 30 नंबर 30 कुश्चन इसी तरीके से दूसरी भाषा वो भी 30 नंबर फिर मैत आएगी 30 नंबर और पर्यावरन अध्यन आएगा 30 नंबर यहीं 500 नंबर और जन्रल कंडिडेट के लिए इन 500 में से क्वालिफाई करने के लिए 500 में से इसका 60 परसेंट नंबर लाना जरूरी होंगे 60 परसेंट बनता है 90 यहनि जन्रल कंडिडेट को 90 नंबर लाना इसमें है अगर वो इसको क्वालिफाई करना चाहता है नब्बे नंबर जन्रल के लिए 60 परसेंट तो इसमें जो 30 नंबर का यह इन्वाइरमेंट है एक बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक है हलांकि सारे इंपॉर्टन टॉपिक है लेकिन इन्वाइरमेंट आपका और भी जीएस के और भी एक्जामों में काम आएगा तो इसके अगर हम लोग यहां पर बात भी करेंगे इस पर रोजाना एक इस पर वीडियो भी देंगे तो उसमें देख लेते हैं कि इन्वाइरमेंट में है क्या-क्या तो अगर हम लोगे हैंपर यृमबर मेंट Modi गहां दॉबात करते हैं तो इसमें परिवार जोजन स्वास्त भावना भारत में नदियां परबत पठार बन यातायात महादीप महासागर हमारा प्रदेश नदियां परबत पठार बन यातायात यह आपका यूपी इस्पेशल से संबंदित होगा साथि साथ सम्मिधान में क्या आएगा भारती राज ब्यवस्था यानि सासन ब्यवस्था इस्थानी सो सासन ग्राम पंचायत नंगर पंचायत जिला पंचायत नंगर पालिका नंगर नेगम जिला प्रसासन प्रदेश के सासन ब्यवस्था नियापालिका कारेपालिका सब आपका उसमें इस सम्बंदित इस से जुड़े हुए चीज़ें आपको यहां पर रोजाना मिलेंगी और एक वीडियो आपको आज से ही मिलना शुरू हो जाएगा इन्वाइरमेंट का होगा बोस्ट इंवाइर्मेंट क्योंट जो कि आपको एक हुए होंगे कहीं कहीं पूछा गया होंगे साथि साथ आपको अध्यन आपका अध्यापन से संबंद भी इस पर प्रशन होंगे किनी जो तीस नंबर आपके जी एस कैंपस को जोड़ जाए या तो फिर नाम लिखके अपना भेज़ने हमें हम इसको गुरूफ में जोड़ देंगे तो मिलेंगे हम लोग किसी नए अभी नए वीडियो में इंवायर्मेंट के साथ धन्यवाद